Okay now next case is MRMC approach. जैसे हमने फर्स्ट अप्रोच की थी टीआरटीसी अप्रोच, अब नेक्स्ट है MRMC अप्रोच। पेपर में आपकी मतलब दोनों अप्रोचेज में से कोई भी अप्रोच आ सकती है तो आपको दोनों ही करना है। अगर टीआरटीसी अप्रोच आती है तो आपको दोनों ही केसेस लिखने हैं, मैक्सिमम प्रॉफिट और मिनिमम लॉस वाला। सिमिलरली अगर MRMC अप्रोच आती है तो इसके भी दो कोई केसेस हैं तो आपको वो भी लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको आता है कि MRMC अप्रोच में भी, हाँ, तो इसमें आपके MRMC अप्रोच में आपकी दो कंडीशंस आएंगी, ठीक है। इसमें यहाँ पर क्या क्या कंडीशन है, एक तो फर्स्ट है कि MR should be equal to MC, मतलब हम कहेंगे कि आपका equilibrium according to MRMC approach कहाँ पर आएगा, जहाँ पर आपका MR is equals to MC, means marginal revenue is equals to marginal cost. दूसरा है कि MC should cut MR from below, MC should cut या MR from below, ठीक है, कि हम कह रहे हैं जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व है वो हमेशा नीचे से कट करता हुआ जाए एमआर कर्व को, ठीक है। तो हम अभी फर्स्ट कंडीशन देखते हैं MR is equals to MC वाली। अब पहले एमआर होता क्या है कि एमआर हमारा मार्जिनल रेवेन्यू, मतलब कि जब हम कहते हैं कि एडिशनल यूनिट सेल करने पर जितना आपको एक्स्ट्रा रेवेन्यू आपने जनरेट किया, मतलब हमने कहा कि मान लो आपने पहले टेन यूनिट सेल करी है, उससे आपको हंड्रेड रेवेन्यू हुआ। अगर मान लो आपने इलेवन यूनिट सेल करी है, मतलब आपने एक एक्स्ट्रा यूनिट सेल करने पर अब आपको वन फिफ्टी का रेवेन्यू होता है, तो इसका मतलब fifty rupees is your MR. Similarly MC मतलब क्या है कि एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस करने पर, मान लो पहले आपने टेन आइटम्स बनाई थी तब आपको उसमें कॉस्ट लग रही थी आपकी हंड्रेड, और अब आपने इलेवन आइटम्स बनाई है तो आपको कॉस्ट लगती है वन एट्टी। तो जो एट्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा जो आपके लगे हैं दैट इज़ एमसी, यानी कि मार्जिनल कॉस्ट, यानी कि एक एक्स्ट्रा आइटम प्रोड्यूस करने पर जितनी आपकी कॉस्ट लग रही है एक्स्ट्रा, और एक एक्स्ट्रा आइटम सेल करने पर जितना आपने रेवेन्यू जनरेट किया दैट इज़ एमआर, ठीक। अब ये हम कह रहे हैं, जैसे मान लो हमने बोला ये बनाया हमने एमआर कर्व, ठीक है, ये हमने बनाया एमसी कर्व। ये बस हम ये देखने के लिए कि बस इसका जनरलाइजेशन कर रहे हैं हम। ये अगर आपको मन में आ रहा होगा कि हमने MR MC की परफेक्ट कंपटीशन है तो हमने हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन क्यों नहीं बनाया, अभी हम इस कर्व के थ्रू बस ये बता रहे हैं कि इससे पहले डिसइक्विलिब्रियम और इसके बाद डिसइक्विलिब्रियम कहाँ होगा और MR MC इक्वल होना इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है। इसके बाद हम करेंगे दोनों कंडीशन वाला कर्व कि MR equal to MC और MC should cut MR from below, ठीक है। अभी सिर्फ इस कर्व के थ्रू हम ये बता रहे हैं कि एम फर्स्ट कंडीशन शो कर रहे हैं कि MR should be equal to MC, ठीक है। तो हमने अपने आप एज्यूम कर लिया कि लेट से एमआर का हमारा डाउनवर्ड स्लोपिंग और एमसी का हमारा अपवर्ड स्लोपिंग है, वही दिख तो रहा है आपको कट कर रहा है अभी फ्रॉम बिलो से। अब देखो यहाँ पर हम कह रहे हैं लेट से एक आर नॉट पॉइंट है और ठीक है, यहाँ पर आपका हम कह रहे हैं कि इक्विलिब्रियम पॉइंट है अकॉर्डिंग टू योर कंडीशन, कि जहाँ पर हमने बोला कि जहाँ पर MR should cut MC, MR equal to MC है, वहाँ पर हम कहेंगे इक्विलिब्रियम आउटपुट है। ये तो हमने बोल दिया कि इक्विलिब्रियम आ रहा है यहाँ पर।
ठीक है, इसका मतलब कि M R equal to M C का मतलब क्या है यहाँ पर कि उसको ना ही तो प्रॉफिट हो रहा है और no profit no profit no loss ठीक है, वही वाली हम कंडीशन कह रहे हैं कि इस पॉइंट पे उसका नॉर्मल प्रॉफिट चल रहा है। नॉर्मल प्रॉफिट का मतलब कि ना तो उसको प्रॉफिट है और ना ही लॉस है। अब हम डिसइक्विलिब्रियम दिखाएँगे कि अगर मान लो ये वाली कंडीशन नहीं होती, मान लो हम इस पॉइंट से इधर आ जाएँ बिफोर पॉइंट ए मतलब हम ओ क्यू नॉट से हम लेवल ऑफ़ आउटपुट सिर्फ़ ओ क्यू वन बनाएँ तो इसका मतलब अब इस कंडीशन में क्या हो रहा है कि आपका जो गैप है, यानी कि R R one S one ठीक है, ये क्या शो कर रहा है? आर वन एस वन जो गैप है वो क्या शो कर रहा है कि excess R one S one यहाँ पर आपको दिख रहा है at R one S one पे कि M R is greater than M C M R greater than M C मतलब कि आपको रिवेन्यू ज़्यादा हो रहा है प्रॉफिट लॉस कॉस्ट कम है। तो इसका मतलब इस वाले केस में आपको क्या हो रहा है? Super normal profit super normal profit मतलब कि आपको एक्सेस प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर। अब अगर एक्सेस प्रॉफिट होते हैं यहाँ पर तो इसका मतलब बीइंग अ प्रोड्यूसर आप चाहोगे कि मैं और प्रोड्यूस करूँ? क्योंकि अगर अगर आपको ज़्यादा प्रोड्यूसर हो, अगर आप इसको प्रॉफिट ज़्यादा हो रहे हैं तो कभी भी आप उस पॉइंट पे नहीं रुकोगे। आपका मन करेगा कि मैं और ज़्यादा प्रोड्यूस करूँ, और लेवल ऑफ़ आउटपुट प्रोड्यूस करूँ, और लेवल ऑफ़ आउटपुट ज़्यादा ज़्यादा करके आप किस पॉइंट पे रुक जाओगे जहाँ पर आप नॉर्मल प्रॉफिट अचीव कर लोगे। क्योंकि इसके बाद आपको लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम कह रहे हैं अगर आपको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होता है तो आप प्रोड्यूसर अगर हो तो आप चाहोगे कि मैं, आप उस पॉइंट पे ना रुक कर आप ज़्यादा प्रोड्यूस करोगे, बट आप कब तक प्रोड्यूस करोगे जब आप नॉर्मल प्रॉफिट वाली सिचुएशन में नहीं पहुँच जाते हो। सिमिलरली अगर मान लो हम इस पॉइंट के बाद प्रोड्यूस करते हैं, मान लो मैंने कहा मैंने O Q two level of output produce करा, अब जो यहाँ पर ये एस टू है और R two S two R two क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एस टू हाँ तो आपका यहाँ एस टू are to क्या रिप्रेजेंट करेगा कि यहाँ पे आपका क्या हो रहा है? M C is greater than M R दिख रहा है आपका एम सी ऊपर एम आर का। तो यहाँ पर इसका मतलब आपको क्या हो रहा है? लॉस लॉस हो रहा है तो इसका मतलब अब प्रोड्यूसर तो लॉस तो नहीं करता रहेगा ना, और आउटपुट प्रोड्यूस करे तो वो क्या करेगा? अपने आउटपुट को रिड्यूस कर देगा। उसको दिख रहा है कि इतना आउटपुट बना के उसको लॉस हो रहा है जब तो वो आउटपुट बनाना कम कर देगा और कब तक कम करेगा जब वो ओ क्यू नॉट पे ना पहुँच जाए, यानी कि the situation where there is normal profit in the firm. तो हम कह रहे हैं कि अगर वो कब तक रिड्यूस करेगा आउटपुट जब तक वो ओ क्यू नॉट पे ना पहुँच जाए। तो अल्टीमेटली हम यहाँ आप देख रहे हैं कि अगर सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होगा तो ज़्यादा प्रोड्यूस करके वो ओ क्यू नॉट पे पहुंचेगा, और अगर लॉस हो रहा है तो वो कम प्रोड्यूस करके ओ क्यू नॉट पे पहुँच रहा है। तो इसका मतलब हम कहाँ पर अल्टीमेट मतलब एट the end तो हम कहाँ पर पहुँच रहे हैं, जहाँ पर M R equal to M C है। इसका मतलब ये वाली वो वाला पॉइंट है जहाँ पर प्रोड्यूसर को कोई टेंडेंसी नहीं है इंक्रीज करने की या फिर डिक्रीज करने की आउटपुट यहाँ पर वो सेटिस्फाइड है, उसको ऑप्टिमम लेवल लग रहा है, यहाँ पर उसका revenue is equals marginal revenue is equals to marginal cost. तो फर्स्ट कंडीशन तो यही है कि जहाँ पर वो नॉर्मल प्रॉफिट सिक्योर करता है, जहाँ पर वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करेगा, वो उस सिचुए वहाँ पर उसका M R equal to M C होगा और उस सिचुएशन में उतना ही वो आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, तो ऑप्टिमम इक्विलिब्रियम लेवल कितना है, ओ क्यू not. But अगर पेपर में आता है तो आपको दोनों कंडीशन दिखानी है, ओ क्यू नॉट तो बताना ही है और फिर इससे पहले डिसइक्विलिब्रियम क्यों है और इसके बाद डिसइक्विलिब्रियम क्यों है, ये दोनों चीज़ बतानी है आपको।